Hello friends, welcome to the channel. Friends, Windows 11 का official download वर्जन आ चुका है और अगर आप Windows 11 अपने PC पे रन करना चाहते हैं, डाउनलोड करना चाहते हैं तो इस वीडियो को ज़रूर देखिए। मैं इसमें आपको Windows 11 official तरीके से कैसे डाउनलोड करना है वो बताऊंगा। तो दोस्तों सबसे पहले आपको बता दूं आपके PC की जो रिक्वायरमेंट्स हैं, सिस्टम रिक्वायरमेंट्स, वो क्या होने चाहिए। आप देख सकते हैं यहाँ पर मिनिमम वन गीगाहर्ट्ज़ का प्रोसेसर होना चाहिए और दो से ज़्यादा कोर वाला होना चाहिए। रैम आपको मिनिमम फोर जी बी की होनी चाहिए आपके PC में और स्पेस जो होना चाहिए वो मिनिमम सिक्सटी फोर जी बी और हायर स्पेस होना चाहिए। इसके अलावा यहाँ पर टी पी एम प्लेटफॉर्म यानी कि टी पी एम टू पॉइंट ज़ीरो होना चाहिए, ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म मॉड्यूल। इसके बिना आपका जो Windows 11 है वो इंस्टॉल नहीं हो पाएगा। और साथ ही साथ आपका जो ग्राफिक कार्ड है वो डायरेक्ट एक्स ट्वेल्व कंपैटिबल होना चाहिए। नाइन इंच की स्क्रीन के साथ साथ एच डी रिजोल्यूशन होना चाहिए आपके PC का कम से कम, और तभी आप माइक्रोसॉफ्ट Windows 11 होम यूज कर पाएंगे। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर जो लेटेस्ट बिल्ड है वो है twenty two thousand dot sixty five और इसके तीन चैनल के ज़रिए ये डाउनलोड हो सकता है। आपको मैं ये सब करके दिखाता हूँ। आपको अपने PC के सर्च बार में जाना है और वहाँ पर टाइप करना है Windows Insider Program. तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये आ चुका है। आप इसे ओपन कीजिए और आपकी जो PC की स्क्रीन है वो कुछ इस तरह से आ जाएगी। आपको गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है। गेट स्टार्टेड पे क्लिक करने के बाद आपको माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट के जरिए यहाँ पर लॉगिन करना है। अगर आपके पास नहीं है तो आप माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट बना लीजिए और यहाँ पर सीधे लॉगिन कर लीजिए। मैं भी अपने माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट के ज़रिए लॉगिन कर लेता हूँ और कंटिन्यू पे क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर सेटिंग्स पिक करने के लिए बोला जा रहा है। जैसे कि मैंने आपको बताया ये तीन चैनल के ज़रिए डाउनलोड हो सकता है, तो हम यहाँ पर क्लिक करके बता देते हैं आपको। यहाँ पर दोस्तों तीन चैनल हैं, डेव चैनल, बीटा चैनल और रिलीज़ प्रीव्यू चैनल। जो डेव चैनल है दोस्तों वहाँ पर आप इंस्टेंटली Windows 11 को डाउनलोड कर सकते हैं। विद इन 24 आवर्स में आपको अपडेट मिल जाएगा। और बीटा चैनल में आप बीटा टेस्टर यानी डेवलपर हैं तो आप इसे यूज कर सकते हैं। और रिलीज़ प्रीव्यू चैनल
में दोस्तों आपको Windows 10 में ही Windows 11 के कुछ फीचर्स यूज करने के लिए मिल जाएंगे। ये ऑप्शन कॉमर्शियल यूजर्स के लिए है।
तो आप यहाँ पर डेव चैनल को सेलेक्ट कीजिए और उसके बाद विंडोज़ अपडेट पे क्लिक कीजिए। आप देख सकते हैं यहाँ पर विंडोज़ अपडेट अवेलेबल हो चुका है। आपको यहाँ पर मिनिमम 24 आवर्स का टाइम देना होगा इसको, और उसके बाद आपको ये विंडोज़ अपडेट मिल जाएगा। आप इसे इंस्टॉल कीजिए और उसके बाद रीस्टार्ट करके आप अपने PC पर इंस्टॉल कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने इसे इंस्टॉल कर लिया है और ये वर्जन यहाँ पर लेटेस्ट वर्जन है और आप भी इसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो ये काफ़ी आसान है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए Technical NG. जय हिंद। सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही इस बेल आइकन को ज़रूर दबाइए लेटेस्ट वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।